नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि हम Angel Broking के साथ algo trading किस तरीके से कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, Angel Broking ने भी algo trading की एपीआई देना शुरू कर दिया है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो सबसे पहले हमें किस तरीके से algo trading को स्टार्ट करना है उसके बारे में दोस्तों जानकारी लेते हैं। सबसे पहले हमें जाना है वेबसाइट पर जिसका नाम है W W W dot Algo Crab dot com. इस वेबसाइट पर जाने के बाद दोस्तों हमें साइन अप के बटन पर क्लिक करना है और अपना अकाउंट ओपन करना है। तो जैसे ही मैं साइन अप के बटन पर क्लिक करूँगा दोस्तों ये मुझसे कुछ क्रेडेंशियल्स मांगेगा जो मुझे भरनी है और आपको अपनी क्रेडेंशियल्स यहाँ पर डालनी होंगी। मैं अपनी क्रेडेंशियल्स डाल के यहाँ पर लॉगिन कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर डिटेल डाल दी और मैंने साइन अप पे क्लिक किया। जैसे ही मैं साइन अप पे क्लिक करूँगा ये मुझे एक और पेज खोलेगा जिसमें ये मुझे बताएगा कि मुझे अपना ईमेल जो है वेरीफाई करना होगा। अगर मैं अपनी ईमेल वेरीफाई कर देता हूँ तो मेरा अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा और फिर मैं लॉगिन कर सकता हूँ। जैसे ही मैंने गो टू जीमेल पे क्लिक किया ये मेरी ईमेल खोलेगा। यहाँ पर मुझे एक मेल आया है जिसमें Algo Crab का मुझे यहाँ पर ऑथेंटिकेशन करना है, मुझे अपने आप को वेरीफाई करना है। तो मैं यहाँ पर वेरीफाई ईमेल पे क्लिक करूँगा दोस्तों। जैसे ही मैं वेरीफाई ईमेल पे क्लिक करूँगा तो ये वापस हमारे को इस पेज पे ले आएगा, लॉगिन के पेज पे ले आएगा, यानी कि हमारा सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो गया। अब मैं यहाँ पे दोस्तों लॉगिन करता हूँ अपने अकाउंट के साथ। तो ये मैंने यहाँ पे लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद दोस्तों हमें एक डैशबोर्ड मिलता है जिस डैशबोर्ड में कुछ छः अलग-अलग स्ट्रैटेजीज आती हैं जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ये अलग-अलग स्ट्रैटेजीज यहाँ पर हमें मिलती हैं, छः अलग-अलग। अगर हम प्री डिफाइंड स्ट्रैटेजीज के थ्रू ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो हम इन स्ट्रैटेजीज को यूज़ कर सकते हैं। इनके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना सका है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको ये जानना है कि आप स्ट्रेटजीज़ के थ्रू किस तरीके से ट्रेडिंग करते, कर सकते हैं तो उसके लिए आप वो वीडियो वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों चलते हैं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमें किस तरीके से ट्रेडिंग करना है। अगर हम MT4 यानी कि चार्टिंग software का इस्तेमाल करेंगे तो चार्टिंग software से किस तरीके से ट्रेड ऑटोमेटिकली जनरेट कर सकते हैं। सबसे पहले हमें जाना होता है दोस्तों ऑथेंटिकेशन पेज पे। ये पेज बहुत इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ इसको ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हमें यहाँ पे ब्रोकर सेलेक्ट करना है, जैसे एलाइस ब्लू है, एंजल है, बसन है, एनरिच है, फायर्स है, जो भी मेरा ब्रोकर है मैं उसको सिलेक्ट करूँगा। सबसे पहले मैं एंजल सेलेक्ट करता हूँ और एंजल में मैं अपनी लॉगिन आईडी डालता हूँ और पासवर्ड डालता हूँ। ये मेरा एंजल का लॉगिन डिटेल्स है दोस्तों। ये डालने के बाद मैं यहाँ पे इसको अपडेट करूँगा। जैसे मैं इसको अपडेट कर देता हूँ उसके बाद दोस्तों मुझे क्या करना होगा, उसके बाद हमें करना होगा गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक। तो जैसे हम गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारी आईडी पासवर्ड को वहाँ पर लेके जाएगा और हमें एक एक्सेस देगा।
जो है, जो कि होगा उस दिन के लिए ट्रेडिंग करने का। अगर हम सक्सेसफुली एक्सेस मिल जाता है तो हम यहाँ पर पेज पर वापस आ जाते हैं डैशबोर्ड के पेज पे। अब हम जब दोबारा से ऑथेंटिकेशन पेज पे जाएंगे तो देखेंगे हमें एक की प्रोवाइड की गई है ब्रोकर की तरफ से। ये हमारी एक्सेस की है, इस की का यूज़ करके हम अपने ऑटो ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब अगर मैं वैलिडेट टोकन पे क्लिक करूंगा तो ये दोस्तों मुझे एक, एक, एक टोस्ट दिखाएगा जिस पे लिखा है access token valid. Access token valid का मतलब कि मेरा टोकन वैलिड है, जो मुझे मिला है वो सही टोकन है और अब मैं algo trading कर सकता हूँ। अब दोस्तों उसके बाद हमें क्या करना है, ये स्टेप फॉलो करने के बाद हमें जाना होगा डाउनलोड्स के पेज में और डाउनलोड के पेज में हमें MT4 डाउनलोड करना है। अगर आपके पास ऑलरेडी MT4 डाउनलोडेड है तो आप इस प्रोसेस को ना कीजिएगा, आप डायरेक्ट जो आगे का काम है वो कर सकते हैं। डाउनलोड MT4 के बाद हमें डाउनलोड MQH फाइल, ये MQH फाइल जो है ये दोस्तों डाउनलोड करनी होगी। जैसे ये मेरे बॉटम पे आप देख पा रहे हैं ये डाउनलोड हो गई है। अब हमें क्या करना होगा, अब हमें MT4 ओपन करना होगा। अगर आपके पास MT4 नहीं है तो हमारी वेबसाइट पे MT4 का ये यहाँ पे डाउनलोड MT4 दिया हुआ है, इस पे डाउनलोड कर सकते हैं। और डेमो क्रेडेंशियल्स के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमारे नंबर्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। डेमो क्रेडेंशियल हम देंगे, वो क्रेडेंशियल आप डालिए और डालने के बाद आपका algo trading स्टार्ट हो जाएगा डेमो पीरियड के लिए। तो अब दोस्तों ये MQH की फाइल जो है ये मुझे सबसे पहले कॉपी करनी होगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट फाइल है दोस्तों, तो ये कॉपी करना बहुत ज़रूरी है। इसको हम कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करने के बाद हमें जाना होगा अपने MT4 में। MT4 में जाने के बाद ये मैं MT4 अपना ओपन कर रहा हूँ। तो दोस्तों MT4 यहाँ पर हमारा चालू हो गया है और नीचे कनेक्शन में देख सकते हो आप बॉटम पे कनेक्शन स्टेटस में कनेक्शन मेरे पास आ रहा है। अब यहाँ पर MT4 में हमें कुछ सेटिंग करनी होती है दोस्तों। पहली सेटिंग क्या है, टूल्स में जाना है, ऑप्शंस पे जाना है, उसके बाद Expert Advisors पे जाना है टैब पे, और यहाँ पर ये अलाउड DLL का जो टैब है इसको हमें टिक करना है। यहाँ पे टिक लगा होना चाहिए, अगर इसमें टिक नहीं होगा तो algo trading नहीं हो पाएगी। तो हमें यहाँ पे टिक लगाना है और ओके करना है। और उसके बाद हमने जो MQL की फाइल, जो MQH की फाइल जो कॉपी की थी वो हमें यहाँ पर पेस्ट करनी होगी। हमें फाइल में जाना है, मैं दोस्तों दोबारा से दिखाता हूँ आपको। हमें जाना है फाइल में, उसके बाद ओपन डेटा फोल्डर में जाना है। ओपन डेटा फोल्डर में जाने के बाद हमें MQL4 में जाना है और उसके बाद इंक्लूड में जाना है और यहाँ पे वो फाइल पेस्ट कर देनी है हमें HTTP वाली। मेरे पास ऑलरेडी थी तो यहाँ पे ये रिप्लेस का मांग रहा है, अब मैंने इसको रिप्लेस कर दिया। तो ये MQH की फाइल जो है HTTP वाली वो यहाँ पर सेव करना बहुत ज़रूरी है इंक्लूड के फोल्डर में। ये करने के बाद हमें क्या करना होगा दोस्तों, हम उसके बाद हम जाएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ब्रिज टूल का। ब्रिज टूल के अंदर एक ऑप्शन मिलेगा आपको मार्केट प्लेस का। तो जो मार्केट प्लेस का ऑप्शन है इसमें देखिए काफ़ी सारी स्ट्रेटजीज हैं जो फ्री हैं। जैसे मूविंग एवरेज क्रॉसओवर पर अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो आप, आप यहाँ से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं, हाफ ट्रेंड Indicator कर सकते हैं, हाइकन आशी और सुपर ट्रेंड कर सकते हैं, MACD कर सकते हैं, RSI का Indicator कर सकते हैं। यहाँ पर बॉटम पे दोस्तों एक और Indicator है, यह है इजी ट्रेडिंग सिस्टम। ये सेमी ऑटो है, ठीक है।
आ, मैं आपको सेमी ऑटो इसलिए करके दिखा रहा हूँ क्योंकि ऑटो ट्रेडिंग में क्या होता है कि जो भी हम स्ट्रेटजी लगाएंगे हमें पता नहीं चलेगा कि कब उसमें सिग्नल बना कब नहीं बना। तो इसके लिए हम यहाँ पे से इस Indicator को कॉपी करेंगे और Indicator को कॉपी करने के बाद हमें Indicator में पेस्ट करना होगा। हमें MT4 में जाएंगे, ओपन डेटा फोल्डर में जाएंगे, फाइल में जाने के बाद और यहाँ पर MQL4 में जाएंगे, उसके बाद इंडिकेटर्स के फोल्डर में जाके हम इसे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे देखो दोस्तों, एक बार ऑलरेडी मैंने यहाँ पे पेस्ट किया हुआ है, आज ही पेस्ट किया तो मैं इसको पेस्ट नहीं कर रहा, मैं यही वाला Indicator को यूज़ कर लूँगा। अब पेस्ट करने के बाद हमें यहाँ पे नेविगेटर विंडो में आके राइट क्लिक करके रिफ्रेश करना होगा दोस्तों। जब हम रिफ्रेश करेंगे तो वो Indicator हमें यहाँ दिखाई देने लगेगा। देखो ये यहाँ पे मेरे को दिखाई देने लग गया है। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पे दिखाई देने लग गया। अब ये करने के बाद अब हमारा काम शुरू होता है हमारे एल्गो ब्रिज पे जाने का। और यहाँ पर एक ऑप्शन है हमें दिख रहा है MT4 bridge. MT तो दोस्तों यहाँ पे आने के बाद हमें MT4 bridge में आने के बाद हमें क्या करना होगा, इसमें हमें क्रिएट सिंबल करना होगा। क्रिएट सिंबल करने के लिए हम किसी भी सिंबल का नाम यहाँ पे दे सकते हैं। जैसे ACC में ट्रेड करना है तो हम यहाँ पे ACC सेलेक्ट करेंगे। आपको देख आपको दिख रहा होगा ACC EQ आ गया है, EQ वाला इक्विटी का सिंबल है, ये हमें सेव करना है। अब जैसे मान लो ACC के अब सिंबल में हमें ट्रेड करना है तो हम इसको स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे दो क्रेडेंशियल्स हमें मिल रही हैं, एक यूज़र की है और एक इंस्ट्रूमेंट की। यूज़र की जनरली हमारा मोबाइल नंबर होता है और इंस्ट्रूमेंट की इंपॉर्टेंट है जो हमें कॉपी करनी है। इसके बाद हम जाएंगे अपने MT4 के अंदर और यहाँ पर हमें इस Indicator में डबल क्लिक करना है। यहाँ पे हमें अपनी क्रेडेंशियल डालनी है जो हमारी Algo Crab की क्रेडेंशियल है। मैं यहाँ पे इसको डाल रहा हूँ। यूज़र की में मैंने आपको बताया कि हमारा मोबाइल नंबर ही यूज़र की होता है, वो हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। उसके बाद इंस्ट्रूमेंट की हमने यहाँ पे पेस्ट कर दी। उसके बाद ये ऑर्डर टाइप में आ रहा है, रेगुलर ऑर्डर मारना है, कौन सा ब्रैकेट ऑर्डर मारना है, कवर ऑर्डर मारना है। एंजल में अभी ब्रैकेट कवर ऑर्डर का ऑप्शन मुझे मिला नहीं, तो हम रेगुलर ऑर्डर मारेंगे। और अगर हमें ट्रेड करना है तो हम इसको CNC करेंगे, ठीक है, क्योंकि पोजिशनल ट्रेड CNC की होती है। MIS इंट्राडे करना है तो MIS कर सकते हैं। चलो मैं MIS कर देता हूँ। तो मार्केट ऑर्डर लगाना है, यहाँ पर BO CO के स्टॉप लॉस टारगेट में हमें कुछ नहीं रखना, प्राइस में कुछ नहीं रखना, क्योंकि हम लोग मार्केट ऑर्डर और रेगुलर ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं। स्टॉप लॉस टारगेट को हमने यहाँ पे डिसेबल किया हुआ तो स्टॉप लॉस टारगेट की भी हमारे को ज़रूरत नहीं है। अब ये सब करने के बाद जब हम इसको ओके करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पे ना एक बटन बन के आ गया। अब हमें क्या करना है, अब हमें ACC का सिंबल लगाना है। ये ACC का कैश का सिंबल है, मैं इसको चार्ट में ड्रैग कर दूंगा। अब मान लो हमें यहाँ पे ट्रेडिंग करनी है इसके इसके हिसाब से, तो हम कैसे करेंगे, मैं एक्सपर्ट टैब खोल देता हूँ ताकि हमें दिखाई देता रहे कि किस तरीके से ट्रेडिंग हो रही है। अब मान लो मुझे यहाँ पे उन्नीस शेयर की ट्रेडिंग करनी है, वन नाइन शेयर की ट्रेडिंग करनी है, तो मैं यहाँ पे वन नाइन लिख के यहाँ पे मैं बाय का बटन प्रेस करूँगा। जैसे ही मैं बाय का बटन प्रेस करूँगा तो यहाँ पे मुझे एक क्रेडेंशियल यहाँ पे कुछ लिखा हुआ आ गया कि देखिए result success message fresh trade press हो गया। अब मेरा एंट्री हो गया, एक फ्रेश ट्रेड का ट्रेड प्लेस हो गया। अब मैं चाहता हूँ देखना, तो मैं MT4 page में दोबारा जाऊँगा और जाने के बाद देखूँगा कि यहाँ पे मेरा ट्रेड प्लेस हुआ है नहीं हुआ। यहाँ पे ट्रेड्स का एक ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे दिखाएगा EQ का एक ट्रेड हमारा प्लेस हो गया। अभी दोस्तों देखो शाम हो रही है तो मार्केट में ऑर्डर तो प्लेस होगा नहीं, लेकिन हम इसको देख सकते हैं। किस तरीके से देखेंगे, हम अपने जाने के बाद ये हमसे आईडी पासवर्ड मांगेगा, हम यहाँ पर अपनी ट्रेडिंग के आईडी पासवर्ड डालेंगे और साइन इन कर देंगे। जैसे हम साइन इन करेंगे दोस्तों तो वहाँ पर ऑर्डर्स का टैब ऊपर आता है। ऑर्डर्स के टैब में जब हम जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो ACC बाय NSE का एक ऑर्डर बाय हो गया 19 शेयर का, और यहाँ पर हमें दिखा रहा है ऑर्डर रिजेक्टेड, अडेप्टर इज, यहाँ पे लिखा हुआ है अडेप्टर इज लॉक्ड ऑफ, मतलब कि अभी मार्केट चालू नहीं है तो इसलिए यहाँ पे ट्रेड हुआ नहीं है। ठीक है, इस तरीके से दोस्तों हमारा ट्रेड होता है। और भी कोई ट्रेड हमें लगाना है, मान लो और किसी चीज़ में ट्रेडिंग करनी है, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, मान लो मुझे क्रूड ऑयल में ट्रेड करना है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा, यहाँ पे क्रूड ऑयल सर्च करूँगा, क्रूड ऑयल, और उसके बाद मैं लिखूँगा 21 जैन फ्यूचर। ठीक है, 21 जैन फ्यूचर आ गया हमारा, इसको हम सेव करेंगे। अब यहाँ पे देखो दोस्तों ये भी सेव हो गया। ये रेड कलर का डॉट दोस्तों दिख रहा है ना, रेड कलर का डॉट का मतलब अभी कोई ट्रेड नहीं है, ग्रीन कलर के डॉट का मतलब अभी ट्रेड है इसमें। ठीक है, तो अब हम इसको भी स्टार्ट कर देते हैं और मैं यहाँ से इसकी इंस्ट्रूमेंट की को कॉपी कर लेता हूँ। अब हमें क्या करना होगा, हमें इसी में जाना होगा और हम यहाँ पे क्रूड ऑयल का चार्ट लगाएंगे। सबसे पहले क्रूड ऑयल का चार्ट लगाया, उसके बाद हम अपने Indicator में एडिट कर सकते हैं, या फिर नया चार्ट लगाना है तो आप नया चार्ट लगा के उसमें ये सारी सेटिंग कर सकते हो। ठीक है, ये करने के बाद इंस्ट्रूमेंट की में हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और ऑर्डर टाइप में MIS रखा। अगर आपको कैरी फॉरवर्ड का करना है तो आप NRML कर सकते हो, जैसे मैं अब यहाँ पे NRML कर दिया। NRML करने के बाद यहाँ पे देखो दोस्तों हमने इसको स्टार्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे अब हम ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। मैं इसको दोबारा से यहाँ पे हटा देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। अब मैंने मुझे मान लो सेल का ट्रेड प्लेस करना है तो मैं यहाँ पे सेल पे बटन पे क्लिक करूँगा। जैसे ही मैं सेल के बटन पे क्लिक करूँगा, इसने मुझे फिर से एक मैसेज दिया कि सक्सेसफुली ऑर्डर प्लेस हो गया है, ट्रेड प्लेस हो गया। अब यहाँ पर अगर मैं ट्रेड हिस्ट्री में जाके देखता हूँ तो ट्रेड हिस्ट्री में मुझे ये दिखाई दे रहा है कि सेल का ऑर्डर सक्सेसफुली लग गया। यहाँ पर अगर आप सक्सेस पे क्लिक करोगे तो ये आपको बताएगा कि ऑर्डर सक्सेस हो गया है। अब यहाँ पर हम जाके अपने ट्रेड हिस्ट्री में दोबारा से देख सकते हैं। ठीक है, सेशन मेरा इसमें एक्सपायर हो गया तो दोबारा से लॉगिन करना होगा। तो जैसे ही मैं लॉगिन करूँगा ये मुझे ऑर्डर विंडो यहाँ पे आप देख सकते हो क्रूड ऑयल का ऑर्डर यहाँ पे दिखा रहा है। तो जैसे ये क्रूड ऑयल का ऑर्डर यहाँ पे दिखा रहा है, ये देखो ये क्रूड ऑयल का ऑर्डर लग गया। इस तरीके से दोस्तों ऑर्डर प्लेस हो जाता है। अब मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, कई बार जब हम यहाँ पर ऑथेंटिकेशन करते हैं, एक प्रॉब्लम है जो API की जो टीम है उन्होंने अभी यहाँ पर एक चीज़ करी है, वो ये है कि जो आपके ब्रोकर के साथ अकाउंट खुला होता है डायरेक्टली उनको वो अभी एक्सेस देते हैं, लेकिन अगर आपका ब्रोकर के पास अकाउंट नहीं खुला हुआ तो वो आपको एक्सेस नहीं देते। और जैसे ही आप गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करते हो तो आपको एक एरर आ जाता है इनवैलिड यूजर आईडी और पासवर्ड का। अगर आपके पास ऐसा कोई एरर आता है एंजल में तो आपको क्या करना है, आपको स्मार्ट एपीआई में जाना है, smart API dot angel broking dot com पे, वहाँ पर एक फॉर्म आएगा, फॉर्म पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको देखो एक ऑप्शन आएगा यहाँ पर ना, यहाँ पर जब आप नोड जे एस के एस डी के में जाएंगे, ये टैब आएगा जिसमें लिखा होगा लॉगिन प्रॉब्लम। लॉगिन प्रॉब्लम में आपको जाना है और यहाँ पर अगर आप सबसे नीचे जाकर देखेंगे तो हम माइग्रेशन के लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट डालते रहते हैं। आपको भी अपना अकाउंट लॉगिन करने के बाद यहाँ पर ये डालना, ये ऐसे करके जैसे इस बंदे ने किसी ने लिखा हुआ है कि ये मेरी माइग्रेट कर दो आईडी, इसी तरीके से आपको अपनी आईडी डालनी है और, और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आप इस तरीके से एक रिक्वेस्ट डालिए। एक दिन का टाइम लगता है, ये आपको यहाँ पर लिख के दे देंगे कि आपका अकाउंट जो है माइग्रेट हो गया। जैसे ही आपका अकाउंट माइग्रेट हो जाएगा उसके बाद आपको एक बार पासवर्ड चेंज करना होगा अपना। अपना पासवर्ड चेंज करने के बाद फिर आप यहाँ पर जाके लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के अपडेट करके गेट एक्सेस टोकन कर सकते हैं, जैसा कि हमने बताया था आपको वीडियो में, उस तरीके से आप कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका Angel Broking में अकाउंट है तो आप algo trading कर सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू। हमारे प्लेटफॉर्म का नाम है Algo Crab डॉट कॉम। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि प्री डिफाइंड स्ट्रेटजीज के साथ अगर आपको ट्रेडिंग करनी है Angel Broking में तो वो किस तरीके से पॉसिबल होगी और कैसे कैसे ट्रेड्स बनते हैं। बाकी की चीज़ें बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लेटफॉर्म है दोस्तों, एक बार आइए, छः दिन का ट्रायल है, फ्री में आपको ट्रायल मिलेगा छः दिन का, आप ट्रायल लेके देख सकते हैं और ट्रायल में आपको सब चीज़ें अच्छे से पता लग जाएंगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.